नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम पारिवारिक संसाधन प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास विषय के अंतर्गत व्याख्यान की श्रृंखला में आज हम सतत विकास एवं पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में अध्ययन करेंगे। मनुष्य के लिए सतत विकास अत्यंत आवश्यक है क्योंकि मनुष्य के जीवन में विकास अभिन्न भाग है जिसके बिना मनुष्य प्रगति नहीं करेगा तथा उसका जीवन समाप्त हो जाएगा। प्रत्येक मनुष्य के जीवन में आवश्यकताएँ वर्तमान तक पूर्ति न करे वरन अनंत काल तक मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति होती रहे, इसलिए मनुष्य के जीवन में प्रकृति का बड़ा ही महत्व है। मनुष्य ने प्रकृति से बहुत कुछ सीखा है, प्रकृति से बहुत सी वस्तुओं की और संसाधनों की पूर्ति होती है। सभी चीज़ें हमें प्रकृति से मिलती हैं, उन पदार्थों से हम विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ बनाते हैं जिनका हम नित्य दिन या प्रतिदिन उपयोग करते हैं। इसलिए प्रकृति से मिलने वाले संसाधनों का हमें अत्यधिक दोहन नहीं करना चाहिए, बल्कि उन्हें सुरक्षित करके रखना चाहिए जिससे कि उसे हम आगे वाले भविष्य में भी लाभान्वित हो सकें। सभी चीज़ें हमें प्रकृति से मिलती हैं तथा उन पदार्थों से हम अपने जीवन में प्रतिदिन काम आने वाली चीज़ों को बनाते हैं। इसलिए प्रकृति से मिलने वाले विभिन्न पेड़ पौधों, जड़ी बूटियों का हमने अत्यधिक दोहन नहीं करना चाहिए ताकि उनके प्रयोग से हम लाभान्वित होते रहें। अगर हमारे जंगल के पेड़ पौधे सुरक्षित नहीं रहेंगे तो कई प्राकृतिक संपदाएँ समाप्त हो जाएँगी। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के साथ साथ उन संपदाओं को हमने भविष्य के लिए भी सुरक्षित रखना है। इस प्रकार केवल वर्तमान की आवश्यकताएँ पूर्ति नहीं, वरन अनंत काल तक मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति ही सतत विकास है। शिक्षार्थियों, अब हम सतत विकास के बारे में चर्चा करेंगे। सतत विकास विकास की वह अवधारणा है जिसमें विकास की नीतियाँ बनाते समय इस बात का ध्यान रखा जाता है कि मानव की न केवल वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति हो, वरन अनंत काल मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति सुनिश्चित हो सके तथा इसमें प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा पर विशेष बल दिया जाए। सतत विकास की कुछ अवधारणाएँ हैं जो कि निम्नवत हैं। मानव विकास के लिए सतत विकास आवश्यक है और मानव आवश्यकताएँ भी अनंत हैं। प्राकृतिक संसाधनों से ही मानव अपनी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, इसलिए प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा करना ही अत्यंत आवश्यक है। प्राकृतिक संसाधनों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा पर विशेष बल दिया जाता है, जैसे कि वनों की सुरक्षा आदि। हरित भवन बनने से यह पर्यावरण को शुद्ध एवं साफ़ सुथरा रखने में योगदान दे सकता है। हम हरित भवन बनाने का ही प्रयत्न करना करें।
हरित भवन बनाने से पर्यावरण को दूषित होने से बचाया जा सकता है तथा मनुष्य के यह अत्यधिक लाभकारी भी होगा। पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए हमारे आसपास बनी फैक्ट्रियों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा अन्य गैसों के रिसाव की रोकथाम करना अत्यंत आवश्यक है। हमारे दैनिक जीवन तथा मोटर कार आदि से निकलने वाली कार्बन डाइऑक्साइड गैस पर रोकथाम कर हम कार्बन पद चिन्हों पर नियंत्रण रख सकते हैं। सीएनजी गैस से काफ़ी रोकथाम में मदद मिलती है। नए एसी तथा फ्रिज से भी निकलने वाली गैस की रोकथाम करने से कार्बन पद चिन्ह में काफ़ी मदद मिल सकती है। जलवायु का परिवर्तन हो रहा है, जिससे कि प्राकृतिक संसाधनों और जीवों में भी बड़ा बुरा असर हो रहा है। जिसका मुख्य कारण है हमारे वातावरण में निकलने वाली गैसें, जिनसे वायु दूषित हो रही है तथा ये वायुमंडल की ओजोन परत को भी नुकसान पहुँचा रहे हैं। इसी प्रकार जीव जंतु एवं निर्जीवों में आपसी एवं परस्पर निर्भरता समाप्त होती जा रही है। हम बात करते हैं हरित भवन, यह क्या है? हरित भवन सामान्यतः वे भवन कहलाते हैं जो हमारे पर्यावरण को बिना नुकसान पहुँचाए समस्त प्राकृतिक नियमों का पालन करते हैं तथा भवन में कोई भी ऐसे विद्युत उपकरण उपयोग में नहीं लाए जाते जिनके द्वारा पर्यावरण को खतरा हो या पर्यावरण दूषित होता है। हरित भवन ऐसे भवन होते हैं जहाँ पर विद्युत उपकरणों का कम से कम प्रयोग होता है, जिसमें उनसे कोई भी गैस का स्राव ना हो, जिससे वातावरण दूषित ना हो। जहाँ बहुत आवश्यक हो वहीं विद्युत उपकरण का प्रयोग किया जाता है। जैसे दिन भर सूर्य की प्राकृतिक रोशनी से ही कार्य किया जाए तथा उसी से बैटरी चार्ज कर रात्रि में प्रकाश के लिए इस्तेमाल किया जाए। इसी प्रकार हरित भवन में पानी को बर्बाद होने से बचाया जा सकता है, जिससे कि उसका पुनः इस्तेमाल, यूज़ करे हुए पानी का पुनः इस्तेमाल कर सके। जैसे रसोई घर से बर्तन धोने का पानी व सब्ज़ी धोने के पानी को जमा करके उन्हें पुनः सिंचाई में प्रयोग किया जा सके। इसी प्रकार वर्षा में पानी को जमा करके सुरक्षित रखा जा सके, ताकि उन पानी से स्नान घर, शौचालय व बाग बगीचे व साफ़ सुथराई के लिए इस्तेमाल किया जा सके। जब हम हरित भवन का निर्माण करते हैं तो हमें कुछ बिंदु ध्यान रखने पड़ते हैं, जैसे कि अगर हम अगर हम मकान का निर्माण कर रहे हैं तो हरित भवन बनाने के लिए अपने वातावरण से उपस्थित सामग्री का उपयोग किया जाए तथा उनका उपयोग उचित तरीके से करें, जिससे कि पर्यावरण में भी नुकसान ना पहुँचे। जैसे पहाड़ों में हम चट्टानों को काट कर पत्थर मिलते हैं, उन्हें चिकनी गीली मिट्टी से चुनकर गार में मिलाकर उनसे चिनाई की जा सकती है तथा आसपास की वनस्पतियों से प्राप्त लकड़ी से दरवाजे व फर्श भी बनाया जा सकता है। जिस जगह पर भवन निर्माण हो रहा है उस जगह के लिए आसपास के वातावरण के अनुकूल भवन सामग्री का ही उपयोग करें।
बात करते हैं कार्बन पद चिन्ह के बारे में। कार्बन पद चिन्ह का अर्थ है वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अत्यधिक होने के कारण वातावरण को दूषित हो जाना। इनकी मात्रा को कम करने से हम वातावरण को दूषित होने से बचा सकते हैं। कार्बन पद चिन्ह को कम करने के कुछ उपाय हैं, जैसे कार्बन पद चिन्ह को कम करने के लिए सबसे पहले हमें अपने आसपास के वातावरण में पेड़ पौधों का रोपण करना चाहिए, क्योंकि पेड़ पौधे ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को कम करते हैं। मोटर गाड़ियों के लिए प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड से आवश्यक लाइसेंस की अनिवार्यता की जाए। फैक्ट्री को शहर से बाहर कहीं दूर लगाने के नियम तथा चिमनियों की अधिक ऊंचाई की अनिवार्यता की जाए। कोई भी ऐसे उपकरण का उपयोग ना करें जिनसे वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़े। जब हम कार्बन पदचिह्न की बात करते हैं तो हम सबसे पहले प्राकृतिक संसाधनों जिसमें कि पेड़ पौधों की बात कर रहे हैं तथा इनका संबंध मानव जाति तथा जीव जंतु से सीधे है। जब इन विषय में हम चर्चा करते हैं तो सब उसके बाद हमें पारिस्थितिक तंत्र के बारे में पता होना चाहिए। पारिस्थितिक तंत्र का अर्थ वातावरण में सभी जीव एवं निर्जीव के आपसी संबंध तथा निर्भरता से है। वे किस प्रकार एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। सभी जीव एक निर्जीव प्राणी के आपस में संबंध एवं श्रृंखला को पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। जब हम मानव तथा पारिस्थितिक तंत्र के बारे में करते हैं, इसका अर्थ यह है कि अत्यधिक जनसंख्या के बढ़ने से प्रकृति को खतरा तो हो रहा है तथा अत्यधिक रासायनिक पदार्थों का स्राव भी प्रकृति एवं जीव जंतु को नुकसान पहुँचा रहा है, जिसके कारण हमारे पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान पहुँच रहा है। मनुष्य की आवश्यकताएँ अनंत हैं तथा उन्हें पूर्ति करने के लिए प्राकृतिक संसाधनों पर हमें निर्भर रहना पड़ता है। प्राकृतिक संसाधनों से विभिन्न प्रकार की वनस्पति, जड़ी बूटी, लवण, लकड़ी, कपास, ऊन, दूध, साग सब्जी तथा मांस आदि की प्राप्ति होती है। जंगलों से उसे विभिन्न प्रकार की लकड़ी प्राप्त करते हैं तथा विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटी भी हम वन द्वारा ही प्राप्त करते हैं। इस प्रकार हमें जंगलों को सुरक्षित भी रखना पड़ता है ताकि मनुष्य अपनी आवश्यकता के अनुरूप जंगलों का दोहन करे तथा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते समय वह किसी भी मूल प्रजाति को पूर्ण रूप से नष्ट ना करे। इसके लिए वन संरक्षण का कार्य राजकीय नियमों के अनुसार होता है ताकि किसी प्राकृतिक संपदा के दोहन के समय इस बात का ध्यान रखा जाए कि प्रजातियाँ लुप्त ना हो जाएँ तथा भविष्य में उनको सुरक्षित रखा जा सके। मनुष्य की आवश्यकता ही सतत पूर्ति होते रहे, ऐसे ही विकास को सतत विकास कहते हैं और जिसको सतत विकास की संज्ञा हम देते हैं, ताकि वर्तमान समय में प्रयोग हो रही वस्तु मानव में मानव जनजाति के लिए आने वाले समय में भी प्रयोग की जा सके।
पारिस्थितिक तंत्र हमें क्यों आवश्यक है? पारिस्थितिक तंत्र की भी सतत विकास में आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि हमारे वातावरण में पारिस्थितिक तंत्र यदि ठीक रहेगा तो पर्यावरण का सतत विकास होगा, क्योंकि पारिस्थितिक तंत्र सभी जीव एवं निर्जीव आपस में निर्भर रहते हैं। जैसे गाय, घोड़ा, बकरी आदि पशु घास व वनस्पति के सेवन पर निर्भर रहते हैं तथा उनके मल यानी कि खाद के रूप में वनस्पतियों को भोजन के रूप में मिलता है, जिससे हमारा पारिस्थितिक तंत्र का संतुलन बना रहता है। उसी प्रकार घास खाने वाले जानवरों का सेवन शेर व चीता करता है, ताकि उनकी ज़्यादा जनसंख्या बढ़ जाने से पर्यावरण या वनस्पति या पेड़ पौधों को खतरा उत्पन्न ना हो सके तथा पारिस्थितिक तंत्र का संतुलन बना रहे। इस प्रकार हमें ज़िंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है तथा वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाने का कार्य पेड़ पौधे करते हैं। अगर हमारे आसपास वनस्पति या पेड़ पौधों की मात्रा कम हो जाएगी तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी तथा वातावरण दूषित रहेगा तथा हम कई बीमारियों से ग्रसित हो जाएँगे और ऑक्सीजन की कमी के कारण मृत्यु भी संभव हो सकती है। इसलिए जीव प्राणियों के लिए पेड़ पौधे पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने के लिए अत्यंत आवश्यक हैं और इनका बड़ा ही योगदान है। अब हम बात करते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव, which is also known as a greenhouse effect. Greenhouse प्रभाव एक प्रकृत प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें वातावरण के तापमान को अपेक्षाकृत अधिक करती हैं। धरती के वातावरण के तापमान को प्रभावित करने वाले अनेक कारक हैं, जिसमें से ग्रीन हाउस प्रभाव एक है। वायुमंडल में मौजूद मुख्य ग्रीन हाउस गैस जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, मीथेन, ओजोन, नाइट्रस ऑक्साइड आदि द्वारा सबसे ज़्यादा गर्मी उत्पन्न होती है। ग्रीन हाउस गैसों के प्रमुख कारणों के बारे में बातचीत करेंगे, जो कि निम्नवत हैं। प्राकृतिक कारण, मानव जनित कारण। जब हम प्राकृतिक कारण की बात करते हैं, इसका मतलब है कि पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से मौजूद कुछ तत्वों के कारण कार्बन डाइऑक्साइड तथा मीथेन, जो कि पेड़ पौधों के क्षय और प्राकृतिक रूप से आग लगने से उत्पन्न होती हैं, और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो कि कुछ मात्रा में भूमि और पानी में पाए जाने वाले ग्रीन हाउस गैसों का निर्माण करती हैं। केवल फ्लोरिनेटेड गैसों का निर्माण मानव द्वारा किया जाता है, जो कि प्राकृतिक रूप से प्रकृति में मौजूद नहीं होती हैं। मानव जनित कारण, मानव जनित कारण का मतलब यह है कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्पन्न होने का कारण मानव प्रक्रिया है। जैसे तेल और कोयले जैसे जीवाश्म ईंधनों के दहन का भी ग्रीन हाउस प्रभावों में महत्वपूर्ण योगदान है। जलते हुए जीवाश्म ईंधन भी वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन करते हैं, जिससे वायुमंडल प्रदूषित हो जाता है। इसके अलावा गैस और कोयले के खदानों तथा तेल के कुएँ खोदने से भी मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है। अतः इस पाठ के अध्ययन से यह निष्कर्ष निकलता है कि मनुष्य के सतत विकास हेतु हरित भवन का उपयोग करना आवश्यक है, क्योंकि इससे हमारे पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं पहुँचता तथा वातावरण भी प्रदूषित होने से बचाया जा सकता है। पर्यावरण प्रदूषण आधुनिक युग की सबसे गंभीर समस्या है, क्योंकि आधुनिक युग में वैसे तो मानव जनित सभी औद्योगिक पदार्थ प्रदूषक का कार्य करते हैं, परंतु प्रति उपयोग से आने वाले अनेकों पदार्थ विभिन्न प्राकृतिक चक्रों और प्रतिनिधियों के माध्यम से फिर दोबारा उपयोगी रूप में परिवर्तन किए जा सकते हैं। अनेकों ऐसे पदार्थों का भी आविष्कार हो गया है जिन पर प्राकृतिक विघटकों या चक्रों का प्रभाव नहीं होता और ये पदार्थ उपयोग के पश्चात गंभीर समस्या उत्पन्न करते हैं।